नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo के नए वीडियो में। और दोस्तों अब इस हफ्ते से हम एक नया फॉर्मेट लेके आ रहे हैं। यूजुअली मैं आपको टेक्निकली जो व्यू रहता था वो बताता था, लेकिन हम Fundamental पे ज़रा भी फोकस नहीं करते थे। और हमारे हिसाब से uh, अगर हम देखें अपार्ट फ्रॉम टेक्निकल एनालिसिस, कोई भी मार्केट के अंदर बड़ी मूव होती है, कुछ ना कुछ उसका बेसिस जुड़ा हुआ रहता है Fundamental से। सो, इस वजह से अभी हमारा ये जो वीकली वीडियो आते हैं, इसके अंदर हम क्या करेंगे, इसके अंदर अभी हम आपको टेक्निकली तो अपडेट रखेंगे ही, पूरे मार्केट के अंदर क्या हो रहा है, टेक्निकली क्या लग रहा है, अगले हफ्ते के अंदर क्या हो सकता है। और साथ ही साथ डेली वीडियो तो हमारे आते हैं, वो इंट्राडे स्पेसिफिक होते हैं। और साथ में अभी हम आपको फंडामेंटली भी कवरेज देंगे, फंडामेंटली क्या न्यूज़ फ्लो बने हैं लास्ट हफ्ते और वो किस हिसाब से आने वाले हफ्ते के अंदर स्टॉक प्राइस के ऊपर अफेक्ट कर सकते हैं। तो Fundamental बेसिस के ऊपर जो भी न्यूज़ बन रही है या फिर उस पर इन्वेस्टमेंट पे क्या असर पड़ता है, क्योंकि कोई कोई कंपनी के अंदर एक बड़ा अपडेट आ जाता है, हमको लगता है भाव ऊपर चले गया, और आपको अगर पूरी तरीके से उसका इम्पैक्ट नहीं पता न्यूज़ का, तो आप बोलते हो कि सर मैं जैसे ही आ, स्टॉक बेचता हूँ तो वो और ऊपर चले जाते हैं। तो ये सब चीज़ें अगर आप आ, हमारा वीडियो देखोगे, Fundamental जो भी इम्पैक्ट पड़ रहा है काउंटर पे, अभिषेक उसको काफ़ी अच्छे से बता देंगे जो मेरे पार्टनर है, तो आप फिर ये सारी गलतियां नहीं करोगे। तो अभिषेक को आप सब जानते ही होंगे, काफ़ी सारे उन्होंने वीडियो भी बनाए हमारे चैनल पे, लेकिन एक बार अभिषेक आपको अपना इंट्रोडक्शन दे देंगे, फिर हम स्टार्ट करेंगे वीडियो।
नमस्कार, मेरा नाम अभिषेक है and I am the founder of Chartmojo. Devraj looks into the trading aspect. वो आपको, जैसे आप जानते होंगे, वो हर दिन यूट्यूब पे आते हैं और आपको चार्ट स्टडी आपको दिखाते हैं, वो जो करते हैं। He is also an option buyer, जो वो Option Buying करते हैं और वही चीज़ वो शेयर भी करते हैं। मेरा काम है to look into the long term investing and fundamental aspects. तो वो ज़रूरी क्यों है उसका मैं क्विकली आपको बता देता हूँ कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग हम लोग इसलिए करते हैं ताकि हम लोग वेल्थ क्रिएट कर पाए, और हम लोग ट्रेडिंग इसलिए करते हैं ताकि हम लोग के पास एक कैश फ्लो जनरेट कर पाए। ये दो चीज़ में बहुत डिफरेंस होती है और इन दोनों चीज़ को हम लोग को बहुत अलग वे में अप्रोच करना चाहिए। कोई भी चीज़ को अगर अपन लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हैं तो उसके बारे में न्यूज़ जो भी आते हैं उस पर हमें ध्यान देना चाहिए, बट उस पर हमें जल्दी से रिएक्ट नहीं करना चाहिए अगर अनलेस और अनटिल वो बहुत ही फंडामेंटली चेंज कुछ हुआ हो। अगर कुछ छोटे-मोटे न्यूज़ हो जैसे कि quarterly sales up by ten percent, five percent, अगर आप होल्डिंग में हो तो आपको हर बार उस चीज़ को देख के रिएक्ट नहीं करना चाहिए। तो ये सब कुछ-कुछ बातें हैं जो हम लोग आने वाले कई वीकेंड्स में बात करते रहेंगे। ऑल्सो Mutual Funds के बारे में बात करेंगे, हम लोग इंश्योरेंस के बारे में बात करेंगे, तो बहुत सारी चीज़ हम लोग कवर करेंगे in terms of long term investing. आज के इस हफ्ते में हम लोग बात करने वाले हैं कि लास्ट वीक में न्यूज़ में क्या-क्या हुई है। और इस बार हमने एक चीज़ नोटिस किया है कि अब लार्ज कैप कंपनीज जो भी है, जो निफ्टी 50 के स्टॉक्स है, उनमें बहुत सारे हलचल हम देख रहे हैं। ये पहले का, काफी टाइम से हम लोग ने वो मूवमेंट नहीं देखा था। ऑल्सो शेयर प्राइस में हमने वो मूवमेंट उस हद में नहीं देखा जो हमने मिड कैप और स्मॉल कैप में देखा था। इस चीज को हम लोग ध्यान में रखते हुए कुछ-कुछ न्यूज़ है जो हम शेयर करना चाहते हैं। आगे बढ़ने से पहले पर हम लोग अब देख लेते हैं कि टेक्निकली क्या हुआ है और वो देवराज शेयर करना चाहते हैं आपके साथ। ओवर टू you.
तो दोस्तों अब टेक्निकली एक बार व्यू ले लेते हैं कि आने वाले हफ्ते के अंदर क्या हमें मार्केट के ऊपर एक बार आगे व्यू बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक मारूबोजू कैंडल बनी लास्ट वीक, तो ये क्या सिग्निफाई कर रही है अपने को कि open is equal to low. जैसे ही हफ्ता नया शुरुआत हुआ, बायर्स बैठे थे, बायर्स ने वहाँ से ही बाइंग स्टार्ट की। एक इंपॉर्टेंट चीज हमें ये देखने मिली पिछले हफ्ते, मैं आपको एक बार 15 मिनट का चार्ट पे लेके जाना चाहता हूँ। और यहाँ पे आप देखिए gap up sideways, gap up selling, gap down और उसके बाद अपोजिट रिएक्शन। तो मार्केट कुछ ना कुछ अपोजिट रिएक्शन दे रहा था, गैप अप के बाद साइडवेज या सेलिंग, फिर गैप अप के बाद सेलिंग, लेकिन जब गैप डाउन हुआ तो बाइंग आ गई। तो दोस्तों इससे साफ जाहिर होता है कि मार्केट के अंदर बुलिश बायस बना हुआ रहेगा आने वाले हफ्ते के अंदर। और जो लास्ट आवर की बाइंग देखने मिली हमें वो काफी इंपॉर्टेंट थी। अब इंपॉर्टेंट लेवल क्या हो जाएँगे नेक्स्ट वीक के लिए? मेरे हिसाब से नेक्स्ट वीक 24,500 काफी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। 24,500 अगर टूटता है चार्ट पे तो हम एक काफी अच्छी एक अपमूव देख पाएँगे मार्केट के अंदर आने वाले हफ्ते में। तो कहां तक अपमूव बनेगी दोस्तों? 24 500 निकला तो मेरे हिसाब से वीकली में 25,000 जो एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस बनेगा, फिर वहां तक एक इजीली चैलेंज कर सकता है मार्केट। अगर आप देखेंगे लास्ट टाइम जो एक ब्रेकआउट हमें देखने मिला था लगभग 20,200 से वन वे अपमूव मिली, ठीक है, और उसके बाद रनिंग करेक्शन में साइडवेज गए, अभी वापस इस साइडवेज करेक्शन में से ब्रेकआउट मिला है। सो बजट सेशन भी आने वाले हैं। आई थिंक 500 पॉइंट का एक गैप बन सकता है on the high side. Lower side उतना आ, दिक्कत की बात नहीं है। I think 24,000 should be a good support area for the week. और जैसा अभी आपको अभिषेक ने बताया था कि काफी सारे लार्ज कैप काउंटर के अंदर न्यूज फ्लो बन रही है, ओके, और उससे इंपैक्ट आ रहा है लार्ज कैप काउंटर के अंदर। तो इस चीज पे भी हम फोकस करेंगे कि लार्ज कैप के अंदर क्या-क्या नए डेवलपमेंट हुए हैं। अभी आपको अभिषेक बताएँगे कि क्या-क्या नया चीज हुआ है।
Yes, uh, तो न्यूज़ तो काफ़ी सारे हैं, बट जैसे कि मैंने कहा कि लार्ज कैप में अभी मूवमेंट काफ़ी अच्छा है और उसे लीड कर रहा है रिलायंस। और रिलायंस में जैसे हमने एक देखा कि एक टैरिफ हाइक हुई जियो में, वो एक बहुत ही फंडामेंटली एक, अ, you know आप इसका देख सकते हैं कि इसका रेवेन्यू रिवाइज हो गया है, जिसके कारण से स्टॉक में एक पीई री रेटिंग होता है। क्योंकि बिकॉज अभी तक जो भी हम लोग देखते हैं कि कोई भी रेवेन्यू को अगर आप प्रेडिक्ट करना चाहते हो तो हम एक रेवेन्यू को उस नंबर के साथ देखते हैं, बट अब बिकॉज इसमें टैरिफ हाइक हुआ है एंड एयरटेल और जियो दोनों ने किया है, so there is not one thing कि अब customers will move from one company to other, दोनों ने किया है। मतलब हम लोग ये सोच सकते हैं कि जो अभी शेयर चल रहा है मार्केट में इन दोनों का मार्केट शेयर वो रिलेटिवली सेम रहने वाला है, जिसके कारण से we can see a PE re-rating of Reliance, and Reliance is moving towards 3500 mark. After a long, long consolidation, Reliance is moving towards 3500 mark. Also, Jio का आईपीओ की भी न्यूज आ रही है, it will be the biggest IPO ever. और बिगेस्ट आईपीओ में कुछ दिन पहले Hyundai की बात आई थी कि 30,000 करोड़ का आईपीओ आने वाला है and Jio will most likely to be, you know, Jio will beat it. So ये एक बात है कि जियो और एयरटेल दोनों ने अपना टैरिफ हाइक किया है, ये बहुत बड़ा न्यूज है, फॉलोड बाय, uh, जियो का IPO. Uh, what do you think in the chart, Devraj?
तो दोस्तों जैसा हम देख रहे हैं चार्ट्स के ऊपर कि टेलीकॉम के अंदर काफी अच्छी मूव बनी हुई है और ये मूव आज की नहीं है, मतलब इस हफ्ते या एक महीने की नहीं है, ये मूव लगभग 2023 से ही बनी हुई है। भारती एयरटेल आप देखिए वन वे वीकली चार्ट ऊपर जा रहा है, हाई रहा है, हाई लो बनाते हुए। उसके साथ साथ अगर आप वोडाफोन आइडिया देखें तो वोडाफोन आइडिया ने भी अप्रैल मई के आसपास लो बना दिया था और उसके बाद वन वे ऊपर जा रहा है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि भारती एयरटेल के पास डेट कम है, इस वजह से ये वन वे ऊपर जा रहा है, लेकिन वोडाफोन आइडिया के पास आई थिंक डेट का जो आ, अभी भी इंपैक्ट है वो काफी है और उस वजह से आप देखिए इसके ऊपर साइडवेज ये जो फॉर्मेशन बन गई है यहाँ पे। अब ये जो साइडवेज फॉर्मेशन है, हमको ये पता है कि अब न्यूज आ गई है, ठीक है, जिस हिसाब से अभिषेक बता रहे थे कि टैरिफ हाइक की न्यूज बनी है। अब टैरिफ हाइक न्यूज बनने के बाद ये सब फैक्टर थोड़ा सा पहले हो गया था, तो एक इमीडिएट प्रॉफिट बुकिंग देखने मिली हमको भारती एयरटेल और वोडाफोन आइडिया में। लेकिन अब जिस भी दिन हम ये जो हाई निकाल लें, ये जो प्रॉफिट बुकिंग वाली कैंडल से पहले का जो हाई है वो अगर हम निकाल दें तो उसके बाद हमें फर्दर अप मूव देखने मिल जाएगी। इधर वोडाफोन आइडिया में तो एक अच्छा खासा रेक्टेंगल पैटर्न भी बना हुआ है, अगर ये पैटर्न का ब्रेकआउट मिलना है तो 19.5 20 रुपए के ऊपर जाने का वेट करना चाहिए, उसके बाद एक अच्छा ये साबित हो सकता है। So overall technically Abhishek chart के ऊपर तो हायर हाई लो बन रहे हैं और क्लियर कट हमें यहाँ पे ट्रेंड नजर आ रहा है स्ट्रॉन्ग मोमेंटम के साथ।
सो हाँ, जैसे कि हम लोग देख सकते हैं कि, अ, वोडाफोन आइडिया में वॉल्यूम भी बढ़ रहा है। So what do you think, कौन सा रिलेटिवली बेटर है इसमें?
अब मेरे हिसाब से अगर देखा जाए अभिषेक तो इसके अंदर भारती एयरटेल के अंदर मूव बहुत क्लियर है, हायर हाई लो भी क्लियर बन रहे हैं। सो नंबर वन अगर हमको किसी काउंटर को देना है तो भारती एयरटेल को ही देना होगा right now, seeing at the technical chart, क्योंकि रिलेटिवली भारती एयरटेल सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है टेलीकॉम पे। बट यहाँ पे हमको रिलायंस को भी आ, भूलना नहीं चाहिए, बट रिलायंस के अंदर बाकी सारे बिजनेस भी है, रिटेल है, ऑयल का कारोबार है और फिर टेलीकॉम भी है। उस वजह से ये थोड़ा सा जो है इसकी जो स्पीड है, अगर आपको प्योर प्ले टेलीकॉम पे स्पेकुलेट करना है और जैसे अभिषेक बता रहे कि जियो का भी अलग से कुछ आ, आ सकता है, तो वो टाइम पे आपको एक नया काउंटर मिलेगा। लेकिन यहाँ पे भारती और वोडाफोन प्योर प्ले टेलीकॉम के हिसाब से एक बनेंगे अच्छे। और लास्ट वीक अगर आपको ध्यान होगा तो मैंने आपके साथ एक काउंटर भी शेयर किया था जिसके ऊपर हमने चार्ट स्टडी की थी लास्ट हफ्ते के अंदर, वो था इंडस टावर। अभी इंडस टावर के अंदर अच्छा ब्रेकआउट था, तो जो हमारे डेली वीडियो देखते हैं वो थोड़ा थोड़ा बहुत डेली वीडियो के हिसाब से था यहाँ पे, तो एक अच्छी मूव अपने को देखने मिली। तो ओवरऑल टेलीकॉम के अंदर आई थिंक अभिषेक बनना चाहिए आगे भी मूव, जो आइडिया के अंदर स्पेशली एक हाई है वो निकल जाए और एयरटेल के अंदर भी प्रीवियस स्विंग हाई निकल जाए तो काफी एक अच्छी मूव देखने मिल जाएगी। यस अभिषेक।
अच्छा है तो मतलब हम देख सकते हैं कि एयरटेल पे फोकस अब एयरटेल स्ट्रांग लग रहा है। नेक्स्ट अब हम जाते हैं दूसरे सेक्टर में और वो सेक्टर है कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन में another big player L N T. L N T को अभी दो बड़े-बड़े ऑर्डर्स मिले हैं, एक अल्ट्रा मेगा ऑर्डर मिला और एक मेगा ऑर्डर मिला है। दोनों ऑर्डर्स है, एक तो सऊदी अरामको से और जो है थर्टी थाउजेंड करोड़ का, it's a very big order for L N T and it's the biggest order. और दूसरा है फ्रॉम ओ एन जी सी जो फाइव थाउजेंड करोड़ का है। अब जैसे कि मैं चार्ट पे भी देख सकता हूँ एल एन टी का कि काफ़ी टाइम से कंसोलिडेशन फेज में भी है, बट अगर मैं इसका आपको स्क्रीनर पर लेकर चलूं तो हम लोग आ गए हैं एल एन टी के स्क्रीनर पर। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं कि प्राइस वाइज तो आप देख सकते हो कि कंसोलिडेशन काफ़ी अच्छा है, पर जब हम इसके अर्निंग्स पर जाते हैं तो अर्निंग्स हमें, हम ये देख सकते हैं कि it's increasing every quarter every month. ये हमें दिखाता है कि ईपीएस ग्रोथ अच्छा है, स्टॉक का प्राइस रिलेटिवली स्टेबल है, जिसके कारण से अभी हम एक कंसोलिडेशन, एक हेल्दी कंसोलिडेशन में है। और ये स्टॉक को ऑर्डर बुक ऑफ कोर्स मिला है, जिसके कारण से वो एक कैटलिस्ट का रोल प्ले करेगा। And hopefully if you know technically Devraj जो भी बोल रहे हैं, uh, अब उनकी राय लेते हैं इस स्टॉक के बारे में कि उन्हें ये स्टॉक टेक्निकली कैसा लग रहा है। बाकी फंडामेंटली मुझे ये लगता है कि ये स्टॉक में कैटलिस्ट आया है और जो भी ये एक जोन में है ये स्टॉक जो ट्रेड कर रहा है, इवन दो कि इनका ईपीएस बढ़ रहा है, ऑर्डर बुक बढ़ रहा है, पर ये एक जोन में ट्रेड कर रहा है। क्या ये आगे मूव दे सकता है? पूछते हैं, व्हाट डू यू थिंक?
तो आई थिंक देखो इसका चार्ट स्टडी अगर अपन करते हैं तो यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है ना, शॉर्ट टर्म में देखे तो हमने कप एंड हैंडल का एक चार्ट पे पैटर्न भी बनाया था, इससे एक ब्रेकआउट मिला था। अच्छा इसका हिस्ट्री देखते हैं पहले काउंटर की ना, टेक्निकल थोड़ा जानने से पहले देखो कितना अच्छा ये अप मूव में है। ये यहाँ पे चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट दिया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे आपको ये पैटर्न बना के बताऊं, ये लगभग चैनल पैटर्न से आपको ब्रेकआउट मिला पहला।
Hmm
सेकंड अगर हम बात करें तो फिर कंटिन्यूएशन में कप एंड हैंडल का पैटर्न मिला, ये तो हमने कैच किया था, ठीक है, आप हमारे वीडियो भी देख सकते हो।
hmm
इसके बाद अगर आप देखोगे तो अगला ब्रेकआउट कहां पे मिला अपने को, अगला ब्रेकआउट फिर कप एंड हैंडल का मिला, लेकिन ये फेल हो गया। तो जैसा अभिषेक बोल रहे थे कि ओवरऑल देखे तो एक कंसोलिडेशन में ईपीएस बढ़ रहा है, लेकिन फिर भी मार्केट के अंदर इसको कंसोलिडेशन के अंदर चले गया था। तो एक रेक्टेंगल टाइप पैटर्न यहाँ पे अब क्लियर दिखाई दे रहा है। तो मैं ये जो ओल्ड पैटर्न है इसको मैं हटा देता हूं अभी, क्योंकि जो चार्ट के ऊपर नई जो सिमेट्री बन रही है वो एक रेक्टेंगल पैटर्न की बन रही है फिलहाल। तो अब दोस्तों इसको कैसे प्ले किया जा सकता है? तो रेक्टेंगल पैटर्न का ब्रेकआउट तो अपने को दिखाई दे रहा है, दो बार रेजिस्टेंस लगा है लगभग 3900 पे। तो 4000 का लेवल जो है ना, 3900 से 4000 का लेवल ये रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। लेकिन इस बीच क्या दोस्तों हम जो नया ऑर्डर विन हो रहा है, जो नया जैसे कि देख रहे हैं हम कि नया अपडेट आ रहा है काउंटर के अंदर, उसका एडवांटेज उठा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे छोटे टाइम फ्रेम में, डेली टाइम फ्रेम पे सिमेट्रिकल ट्रायंगल का पैटर्न बना है, जो कि एक हमें चार्ट पे ये दर्शाता है कि वॉलेटिलिटी अब स्क्वीज हो रही है। तो दोस्तों चार्ट पे ये दर्शाता है कि वॉलेटिलिटी जो है वो स्क्वीज हो रही है, मतलब काउंटर गया साइडवेज में फंसा हुआ है, लेकिन अब वो नैरो नैरो रेंज में वो धीरे धीरे ट्रेड कर रहा है जैसे जैसा ट्रेडिंग डे आ रहे हैं। इसका मतलब ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन काफी नियर है, और क्योंकि पॉजिटिव न्यूज फ्लो सपोर्ट कर रही है काउंटर पे, तो हमारा बायस जो है वो ब्रेकआउट की तरफ ज्यादा रहना चाहिए। तो यहाँ पे ब्रेकआउट का मिल सकता है अपने को थर्टी सिक्स साठ के आसपास एक ब्रेकआउट देखने मिल सकता है यहाँ पे अभिषेक। तो ये काफी एक अच्छा साइडवेज में है, लेकिन इसमें बायस फिर भी पॉजिटिव लग रहा है सिमेट्रिकल ट्रायंगल के कारण।
And what about ONGC? ONGC ने इसे ऑर्डर दिया है and being a listed company, very big company, what do you think about that stock?
So in fact ONGC जो है वो आ, जिस जिस हिसाब से आप लोग जो हमारे ओल्ड व्यूअर्स हैं आपको पता है हम हर हफ्ते दो चार्ट स्टडी देते हैं वीक के हिसाब से। तो ओएनजीसी इस हफ्ते का हमारा चार्ट स्टडी पे आ रहा है करंट वीक पे। क्यों आ रहा है? क्योंकि देखो पैटर्न काफी क्लियर लग रहा है। आ, एक हर्डल है इस काउंटर के अंदर 292, तो 292 अगर पार करेगा तो ये फिर ब्रेकआउट दे देगा। यहाँ पे देखिए ये 292 हायर लेवल है, हायर लेवल मतलब स्पाइक आया हुआ है, और उससे पहले अगर आप क्लोजिंग बेसिस पे देखेंगे तो काउंटर ने ऑलरेडी ब्रेकआउट दे दिया है। तो ये अपने रेजिस्टेंस जोन में ऑलरेडी चैलेंज कर चुका है अभिषेक। तो यहाँ से लग रहा है कि थोड़ा सा और अगर वॉल्यूम भी आप देखो लास्ट, लास्ट दिन में वॉल्यूम ज्यादा है, क्रूड ऑयल इंटरनेशनली स्पाइक कर रहा है। अगर हम क्रूड ऑयल का चार्ट देखते हैं तो वहां पे भी थोड़े बहुत यूएस मार्केट के अंदर जो क्रूड ऑयल ऊपर जा रहे हैं उस वजह से यहाँ पे उसका फायदा भी दिखाई दे रहा है। तो I think यहाँ पे नजर एक बार रखनी चाहिए, और ये हमारा एक वीकली काउंटर होगा आने वाले हफ्ते के चार्ट स्टडी के लिए। तो दोस्तों number one counter for the next week is ONGC.
Yes, ये बहुत ही स्ट्रांग लग रहा है counter technically. So what's the second stock that we are studying now for the week?
तो चार्ट स्टडी पे अपना सेकंड स्टॉक जो रहेगा वो एलिकॉन के ऊपर हम थोड़ा फोकस कर रहे हैं टेक्निकली। अगर आप एलिकॉन इंजीनियरिंग का चार्ट देखें, ठीक है, तो पहली बात आपको देखते ही पैटर्न समझ जाना चाहिए। अगर आप हमारा चैनल फॉलो कर रहे हैं काफी समय से, हमने काफी सारे एजुकेशनल वीडियो भी बनाए हुए हैं। आप देखिए यहाँ से एक अगर मैं लाइन ड्रॉ करूंगा, ठीक है, इसको हम बोलते हैं राइजिंग चैनल। तो काउंटर जो है ना वो अपने राइजिंग चैनल के अपर रेजिस्टेंस से एक ब्रेकआउट दे रहा है। अब ये ब्रेकआउट देने में थोड़ा इसको इश्यू हो रहा है यहाँ पे, और वो क्यों हो रहा है क्योंकि थोड़ा बहुत चॉपीनेस है यहाँ पे। लेकिन अगर पैटर्न की बात करें तो लगभग एक फ्लैग टाइप स्ट्रक्चर पैटर्न है, और नेक्स्ट वीक के लिए अगर मैं बात करूं तो 1400 का लेवल जैसे ही पार करेगा ये काउंटर तो हमें एक अच्छी खासी इसके अंदर भी ब्रेकआउट दिखाई दे सकता है। तो दोस्तों इसके ऊपर भी हम फोकस रख सकते हैं आगे आने वाले आ, वीक के लिए, क्योंकि एक बड़े स्ट्रक्चर का ब्रेकआउट है, चैनल में से निकला है दोस्तों, तो थोड़ा बहुत इसके अंदर पोटेंशियल जरूर बनेगा। तो अभिषेक काफी अच्छा है एलिकॉन इंजीनियरिंग भी।
एंड, uh, ये स्टॉक की अगर मैं, अ, स्क्रीनर पे अगर मैं इसका डेटा देखूं तो एक चीज जो मुझे बहुत अच्छा लगा है, दो कोई भी इसे देखे तो वो कहेगा कि, अ, प्राइस वाइज काफी भाग चुका है ये stock and it's looking costly, but दूसरी तरफ अगर हम लोग देखें तो दो चीज इसमें अच्छे से हो रही है जो एक फंडामेंटली कोई भी कंपनी में होना चाहिए।
हम्म, हम्म।
एक आपका रेवेन्यू ग्रोथ होना चाहिए और दूसरा आपका मार्जिन बढ़ना चाहिए। ये दो चीज कंपनी बहुत अच्छे से कर रही है। लाइक इनफैक्ट मार्च 2020, मार्च 2021 में कंपनी का OPM was, it jumped from 13% to 18%. It was not because of COVID. Pre-COVID company की जो ओपीएम थी it was around 15 to 13% to in fact 11%, उस लेवल पे ये होवर कर रहा था। बट अभी मार्च 23 में 22% हुआ, मार्च 22 में 21% था, 22 पे आया और ये मार्च 24 में कंपनी का ओपीएम 24% हो गया। तो ये देखा जाए तो डबल कर दिया है कंपनी ने अपना OPM. At the same time company का सेल भी डबल हो चुका है। So which is a great sign fundamentally, and in fact अगर बुल रन रहेंगे तो ऐसे स्टॉक्स भागेंगे। So this stock is looking good overall for your chart study. दूसरे, दूसरे सेक्टर पे अगर हम देखें तो एक ऑटो सेगमेंट में एक बहुत ही एक्साइटिंग न्यूज है कि बजाज ऑटो ने वर्ल्ड का फर्स्ट सीएनजी बाइक लॉन्च किया है। नाउ हमने जैसे देखा है कि ई बाइक्स या फिर electrical bikes, electrical scooters India में एंड अदर ग्रोइंग इकोनॉमीज में काफी ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिला है ऑटो कंपनीज को। तो वैसे ही हम लोग देख सकते हैं कि सीएनजी बाइक्स को भी हम सोच सकते हैं कि अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा बिकॉज इससे माइलेज बढ़ता है और यू नो प्राइसेस भी कम होती है। So let's see what happens. What do you think technically Devraj?
तो, अ, यहाँ पे अगर हम चार्ट देखते हैं ना एक बार, अ, बजाज ऑटो का, तो मैं एक बार ये बता दूं कि एक अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ बेस बनाने के बाद। काउंटर ऑलरेडी हायर है, हायर लो में। अब दोस्तों देखो इतना बड़ा न्यूज का डेवलपमेंट है तो ऑलरेडी ये प्राइस में जो काफी सारे शेयर होल्डर, शेयर होल्डर्स को ऑलरेडी, आ, ये चीज न्यूज में थी और काफी टाइम पहले रिपोर्टिंग हो गई थी कि एक ऐसी बाइक लॉन्च होने वाली है। आप देख सकते हैं काउंटर ने जब अपना राइजिंग वेज में से ब्रेकआउट दिया यहाँ पे, आ, लगभग नवंबर के टाइम पे, तो वन वे ऊपर गया, ओके, एक मस्त स्विंग मिली, साइडवेज हायर है, हायर लो पैटर्न बनाते हुए करंटली एक अच्छा साइडवेज बेस बनाया दो महीने का और नया ब्रेकआउट यहाँ पे दिखाई दिया है अभी। अब दोस्तों इसमें टेक्निकल स्ट्रक्चर की बात करें, एक बार मैं चार्ट बड़ा कर देता हूं आपके लिए। यहाँ पे देखिए, अब इसमें क्या टेक्निकल स्ट्रक्चर बनता है कि एक जो राइजिंग रेजिस्टेंस लाइन जा रही है, ओके लाइक दिस, उसका ब्रेकआउट हो गया है लास्ट सेशन के अंदर। तो जिस आ, जैसे कि फ्राइडे को ही हमने अनाउंसमेंट देखा और अनाउंसमेंट वाले दिन ये जो फॉलिंग जो ये काउंटर फॉल हो रहा था अपने रेजिस्टेंस लाइन से, इसका एक अपने को ब्रेक देखने मिल रहा है। अब दोस्तों इसमें क्या हो सकता है, तो काउंटर एक टेन थाउजेंड के आसपास एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस एक बार फेस कर सकता है, जो कि इसका प्रीवियस स्विंग हाई है, लेकिन एक अच्छा खासा इसके ऊपर भी व्यू बनाया जा सकता है, क्योंकि अगर आप कोई छोटे टाइम फ्रेम में पैटर्न को अगर कोई स्टडी करता है, छोटे टाइम फ्रेम में ये चैनल की तौर दिखेगा, और बड़े टाइम फ्रेम पे अगर हम बात करें तो ये एक रिटेस्ट की तौर पे भी देखा जा सकता है। इसकी बेस थी, बेस के बाद ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के बाद धीरे-धीरे नीचे आ रहा था, लोअर लो लोअर हाई बनाते हुए, लेकिन वो स्ट्रक्चर तोड़ने की पूरी कोशिश है। अभी इंपॉर्टेंट लेवल में आपको बता देता हूं, ये जो स्विंग हाई जो दिख रहे हैं ना यहाँ पे क्लोजली, ये इंपॉर्टेंट है। मेरे हिसाब से छोटे टाइम फ्रेम पे 9700 का लेवल इंपॉर्टेंट हो जाएगा, वो ब्रीच होने के बाद अच्छा खासा प्रीवियस स्विंग तक एक बार आई थिंक अटेम्प्ट होगा। तो चार्ट के ऊपर भी थोड़ा पॉजिटिव लग रहा है जिस हिसाब से न्यूज फ्लो बनी, बाइक निकली आई थिंक। और बाकी लोग जब टेस्ट करेंगे प्रोडक्ट के बारे में, अगर आई थिंक, uh, uh, उसका जो रिव्यू आएगा तो वो भी थोड़ा कुछ पुश कर पाएगा I think.
Yes. Hmm. That is key. Uh, moving from equities, अब एक न्यूज बॉन्ड मार्केट से आ रही है। Uh, सेबी ने जो बॉन्ड प्राइसेस होते हैं ऑफ द फेस वैल्यू उसको कम कर दिया है। So back in 2022 it was reduced from 10 lakh to 1 lakh, जो उसका फेस वैल्यू होता है एक सिक्योरिटी का, एक बॉन्ड का, उसको 10 लाख से 1 लाख कर दिया गया था ताकि रिटेल इन्वेस्टर्स उसमें इन्वेस्ट कर पाए। अब इस चीज को और कम किया गया है एंड अब इसका प्राइस 10,000 कर दिया गया है for the face value of this bond. ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज है और एक बहुत इंटरेस्टिंग टाइम पे आ रही है। वाई? द रीजन इज, जो बॉन्ड मार्केट होता है और जो इक्विटी मार्केट होता है वो अगर ट्रेडिशनली देखा जाए तो they work on the opposite way. Opposite way in the sense कि जब, अ, bond market are on the rise, opposite in the sense कि जब बॉन्ड मार्केट बढ़ रहे होते हैं तब इक्विटी थोड़ा लो परफॉर्म करता है, और जब bond market is performing low then equity is performing high. Why? Because simply investors को वो मार्केट में इन्वेस्ट करना होता है जिसमें ज्यादा रिटर्न का, अ, स्कोप रहता है, provided a given risk. Now the thing is, bond prices and interest rate are also you know inversely proportionate. मतलब जब इंटरेस्ट रेट गिरेगा तो बॉन्ड प्राइसेस बढ़ेंगे। एंड आपको पता ही होगा लास्ट 2 साल से due to inflation interest rate has been going up and up and now अभी ये फ्लैट हो चुका है। एंड इनफैक्ट ईयू में तो अब इसे रेट कट की भी बात हुई है एंड यूएसए में भी रेट कट होगा।
इफ यूएसए में रेट कट होता है and if the inflation is under control, तो इंडिया भी एंड बाकी कंट्रीज भी will you know they will follow suit and फिर उसके बाद रेट कट्स होंगे और जैसे ही रेट कट्स होंगे तो बॉन्ड प्राइसेस बढ़ेगी। इसका मतलब ये है कि जो बॉन्ड में इन्वेस्ट करने वाले लोग हैं उनको काफी फायदा होने वाला है। And since we all know कि इक्विटी अभी बहुत दिन से अच्छा मूव दिया है, so there might be a chance of a consolidation, who knows, it might you know continue to go up, but still for the given risk कि अब जैसे आप जानते होंगे कि जिस दिन इलेक्शन का न्यूज आया था उस दिन मार्केट में कितना पैनिक मचा था और कितने अच्छे से एट टू नाइन परसेंट का फॉल भी आया था। The reason was not only कि वीक गवर्नमेंट बनेगा बट ऑल्सो बिकॉज उसके पहले जो रनअप आया था उसमें एक प्रॉफिट बुकिंग नजर आ गया था। सो, इस बात को ध्यान पे रखते हुए जो भी लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग कर रहे हैं उन्हें बॉन्ड मार्केट को भी नजर में देखना चाहिए। इन इवन इसके पहले तक तो जिसके पास ज्यादा कैपिटल होता था वो कर पाते थे, but now good news is कि जिसके पास कम कैपिटल है वो भी अब बॉन्ड मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। So definitely look out into this thing. And मेरे हिसाब से अगर अब रेट कट्स होने लगेंगे तो इसमें बहुत फायदा होगा रिटेल इन्वेस्टर्स को।
ओके, तो इसका मतलब रिटेल इन्वेस्टर भी अब इजीली डाइवर्सिफाई कर पाएंगे। जैसे small Small size portfolio को एक अच्छा खासा एलोकेशन हो सकता है कि some percent in equity, some percent in this bond, क्योंकि अब टिकट साइज कम हो गया तो वो भी डाइवर्सिफाई हो जाएगा, एक कंपनी पे रिस्क नहीं रहेगा, क्रेडिट रिस्क सारों पे डाइवर्सिफाई हो जाएगा।
Yes. Yes. Yes, and it's never Yes.
Nice nice,
Yeah, it's never a good, uh, you know, way कि आप सारा पैसा इक्विटी में डाल दो। इवन दो सब कहते हैं कि हिस्टोरिकली 12 टू 13% निफ्टी ने रिटर्न दिया है, but what if you need that money, right? आपको अगर पैसा चाहिए होगा और उस समय अगर मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा हो या इनफैक्ट क्रैश में हो तो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकता है। सो उस चीज को आपको आपका लोअर प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, अपसाइड डाउनसाइड दोनों देख के चलना पड़ता है, इसलिए बॉन्ड में इन्वेस्ट करना अच्छा रहता है।
yes,
इनफैक्ट अब करेंगे तो आपका जो चांसेस है रिटर्न का वो भी बेटर होगा।
Okay okay so guys just एक Disclaimer दे देते हैं कि हम जो भी इस वीडियो में डिस्कस करते हैं वो ऐसा आप केस स्टडी पर्पस लीजिए या नॉलेज पर्पस लीजिए, क्योंकि इन द एंड आपको अपने हिसाब से ही यू नो अगर आपको जो लगता है काउंटर अच्छा है, बाय सेल, जो भी आप एंड डिसीजन लेते हैं वो आप ही का ही रिस्क होता है।
Yes.
हम यहाँ पे आपको एक प्रॉपर टेक्निकल नॉलेज देना चाहते हैं और अभी साथ ही साथ हम आपको प्रॉपर fundamental बेसिस पे, जैसे अभिषेक ने आपको बताया कि किस हिसाब से यू नो रेशियो भी सही थे और किस हिसाब से न्यूज़ फ्लो बन रहे हैं, उस हिसाब से हम आपको नॉलेज प्रोवाइड करवा रहे हैं। एंड डिसीजन भले ही हम वीडियो में कभी-कभी हम आ, ये बता देते कि एक अच्छा यू नो पैटर्न है या ये है, वो based on the historical study रहता है, based on the our experience रहता है, लेकिन अ वर्ड ऑफ कॉशन हम हमेशा देते हैं कि इन द एंड आप अपने हिसाब से ओन स्टडी करें हमारा वीडियो देखने के बाद भी and make the right decision. तो और दोस्तों एक और बात की दोस्तों, इस टाइप के वीडियो बनाने के अंदर हमको काफ़ी रिसर्च और वर्क करना पड़ता है। मैं चाहता हूं कि आप ज़रूर कमेंट लिखिए कि आपको ये नया फॉर्मेट कैसा पसंद आया और आप क्या और चीज़ें देखना चाहते हैं, और साथ ही साथ लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें इस वीडियो को। और I think this is the end of our video. Abhishek, आपको कुछ फाइनल रिमार्क देने इस हफ्ते के लिए?
Yes, yes, uh, this is it for the video. हमने काफ़ी चीज़ कवर किया, इक्विटी भी कवर किया, बॉन्ड भी हमने कवर किया है। लेट्स सी अब नेक्स्ट वीक में क्या होता है, but this is it from my side also. Thank you.
Okay then, uh, अब हम मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में दोस्तों, और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आ, जैसे हम हर वीडियो में बोलते हैं, आ, तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को जो भी नए व्यूअर्स हैं। Bye guys.